बंटी ने फुटबॉल के एक सत्र, यानी कि सीज़न में 144 अंक हासिल किए। ये काफ़ी सराहनीय है और नेशनल रिकॉर्ड के काफ़ी करीब भी है, जो कि 60 गज है। बंटी काफ़ी होनहार खिलाड़ी प्रतीत होता है। उसने सभी अंक 50 गज की दूर से गोल करके हासिल किए हैं। मैं इस 50 को इसलिए रेखांकित कर रहा हूँ क्योंकि मैं गोल करने की दूरी से काफ़ी प्रभावित हूँ और प्रत्येक गोल को तीन अंक मिलते हैं। बंटी ने पूरे सत्र में कुल 16 मैच खेले थे। हमें यह पता करना है कि बंटी ने प्रत्येक मैच में कितने गोल किए। हम ये मान के चल रहे हैं कि उसने प्रत्येक मैच में समान गोल किए थे। ये बहुत अच्छा खिलाड़ी है। ये हर मैच में बराबर गोल करता है। आइए पता करते हैं कि बंटी ने प्रत्येक मैच में कितने गोल किए। लेकिन पहले हम ये पता करेंगे कि उसने पूरे सत्र में कितने गोल किए। उसने कुल 144 अंक हासिल किए हैं। तो कुल अंक या टोटल पॉइंट्स हैं 144। हम इसको तीन से भाग यानी कि डिवाइड करते हैं। हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि एक गोल करने पर तीन अंक प्राप्त होते हैं और कुल अंकों को प्रत्येक गोल पर मिलने वाले अंकों से भाग करने पर हमको पूरे सत्र में किए गए गोलों की संख्या प्राप्त हो जाएगी। 144 को तीन से भाग करना है। तीन गुणा चार मतलब बारह और चौदह घटा बारह बराबर दो। और अब इस चार को नीचे ले आते हैं। ये हो गया चौबीस और तीन गुणा आठ बराबर चौबीस और इसे घटाने पर कुछ भी रिमाइंडर यानी शेषफल नहीं बचेगा। इसका मतलब यह हुआ कि 144 को तीन से विभाजित करने पर 48 प्राप्त होता है। मतलब कि बंटी ने पूरे सत्र में कुल 48 गोल किए। लेकिन हमारा प्रश्न यह था कि बंटी ने प्रत्येक मैच में कितने गोल किए और हम ये मान रहे हैं कि उसने प्रत्येक मैच में समान गोल किए थे। उसने कुल 16 मैच खेले थे। मतलब कि हम पूरे सत्र में किए गए 48 गोल को कुल 16 मैच से विभाजित कर देते हैं। 48 को 16 से विभाजित करने पर तीन प्राप्त होता है। इसका मतलब यह हुआ कि बंटी ने प्रत्येक मैच में तीन गोल किए थे और यही हमारा उत्तर है। बंटी ने प्रत्येक मैच में कितने गोल किए थे? उत्तर है तीन।